अलो प्रेंट्स, इस्टडी वित कृष्णा चैनल में एक बार आपका फिर स्वागत है आज की इस क्लास में हम बहु उद्देश सी परियोजनाओं के बिसे में स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि भारत में विभिन नदियों पर तमाम सी बहु उद्देश सी परियोजनाओं बनाईगी हैं जिनमें बहुत से डैम हैं, विद्दुत के कारखाने हैं और सिचाई की परियोजनाओं हैं अलग-अलग कारों से उद्देसों को ले करके बहुत सी परियोजनाय बनाई गी हैं। आज की इस क्लास में जो हम प्रमुक रूप से डिसकस करेंगे वो सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों पर कौन-कौन सी परियोजनाय बनाई गी हैं। उस पर बात करेंगे। बहुत देसी परियोजनाय जो हैं वो क्या होती हैं। जैसा की नाम से आप देख रहें बहुत देसी यानि की सिचाई, बिजली, जो जलबिदुत है, बाढ़ को नियंतरित करना, पे जल करना, ये सब तमाम कारे होते हैं जो इन परियोजनाय से पूरे होते हैं। पंडिजवाला नहरू ने बहुत देसी परियोजनाओं को प्रारम्भ किया भारत में और उन्हों ने कहा कि ये जो परियोजनाय हैं, बहुत देसी परियोजनाय ये आधनिक भारत के मंदिर हैं, तीर्थ हैं। ये प्रसन अक्सर पूछ लिया जाता है कि पंडिजवाला नह परियोजनाएं हैं बहुत से डैम हैं डैम परियोजनाओं के अलग अलग उद्देश हैं कुछ केवल जल बिद्दुत के लिए हैं कुछ सिचाई जल बिद्दुत बाढ़ नियंतरण पेर जल इत्याद से रिलेटेड हैं तो उनको हम देखते हुए चलेंगे हमने जैसा आज को टॉपिक बताया कि आज हम देखेंगे कि सिंधु नदी तंत्र पर कौन कौन सी परियोजनाएं बनी हुई हैं जो सिंधु नदी तंत्र है इंडस रिवर सिस्टम ये तीन देशों में फैला हुआ है इसका कुछ पार्ट जो है वो चीन में है ये चीन इधर है पड़ता जो इस सिस्टम की दो प्रमुख नदीया हैं सिंधु और सतलज ये चीन से इनका उद्गम है यहाँ पर ये सब पूरा सिस्टम हमने आपको पढ़ाया है तो रिवर्स के बिसे में हम डिसकस नहीं करेंगे इस चैप्टर में हम यहाँ पर बात करेंगे परियोजनाओं के बि फिर भी यहाँ पर हम नदियां देख लेते हैं चीन से दो नदियां है एक नदी है सिंधु इंडस और इंडस रिवर्स में जो प्रमुख इसकी सहायक नदी है जो भारत से निकलती है वो है चेनाब चेनाब रिवर्स में कई नदियां मिलती है एक जमू कस्मीर से ही नदी जो है जहेलम एक रिवर्स है रावी हिमांचल प्रदेश से एक और नदी है सतलुज जो चीन से निकलती है यह नदी है सतलुज नदी जो है चीन से निकलती है और सतलुज नदी में एक और नदी हिमांचल प्रदेश से आके मिलती है वो है प्यास नदी तो यहां पर आप टोटल जो है छे नदियां देख रहे हैं इन छे नदियों से मिल करके इंडस रिवर सिस्टम बनता है और यह रिवर सिस्टम इसकी नदियां ज्यादा तर सब जो है उदगम भारत में हैं दो नदियां चीन से निकलती हैं और इसके बाद यह सारा सिस्टम जो है पाकिस्तान में जाता है ये है पाकिस्तान और ये सब कुछ जा करके अरब सागर में गिरता है जा करके अरब सागर में और कराची बंदरगाह आप देखते हैं तो इसे इंडस रिवर के किनारे है जो है कराची सहर तो इस तरह से ये सिस्टम पूरा आपका समझा हुआ ह अब यहां पे कौन कौन सी परियोजनाएं हैं उनके विसमें बात करने से पहले आपको एक चीज जानी होगी क्योंकि इस रिवर सिस्टम को ले करके भारत और पाकिस्तान के बीच में एक समझोता भी है क्योंकि उद्गम अस्थल भारत की तरफ है या फिर चीन में है कहने का मतलब यह है कि पूरा पानी भारत के भूमिसे होकर के ही पाकिस्तान में जाता है तो ऐसी इस्थिती में भारत इस नदियों के पानी को रोक सकता है डाइवर्ट कर सकता है तो इन सब चीजों से बचने के लिए एक समझोता किया गया है वो समझोता कहलाता है सिंधु नदी जल समझोता जो 1960 में हुआ था तो उसको पढ़ने से पहले हम इसी समझोते के विशे में बात कर लें क्योंकि जब आप उस समझोते के विशे में जानेंगे तभी आप यहाँ पर काफी चीजों को समझ पाएंगे तो हम समझोता देख लेते हैं जिसको कहते हैं सिंधु जल समझोता नदी समझोता भी कहते हैं इसे सिंधु जल समझोता और यह समझोता जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में 1960 में हुआ था भारत की तरफ से जो है पंडित जवाहरला नहरू जो हमारे प्राइमिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नहरू ने हस्ताचर किये थे और पाकिस्तान की तरफ से जो है आयोब खान जो वहां के सेकेंड प्रेसिडेंट थे उन्होंने हस्ताचर किये थे आयोब खान तो इन दोनों लोगों ने मिल करके ये समझोता किया था और इसमें बिस्सु बैंक का बहुत जो है महत्पूर्ण योगदान था मध्यस्थ के रूप में मीडियेटर के रूप में बिस्सु बैंक को रखा गया था क्या समझोता हुआ था समझोता इन नदियों के जल के बटवारे को ले करके था और जो मोटी मोटी बात है उसमें लगभग 80% पानी पे पाकिस्तान को अधिकार दिया गया था और 20% वाटर पे जो है इंडिया को अधिकार मिला था तो आप इसको इस तरह से कह सकते हैं कि इस समझहोते के तहट भारत को कितना पानी मिला भारत को मिलता है 20% लगभग पानी लगभग में है और वहीं पाकिस्तान को जो है इस पूरे रिवर सिस्टम का 80% पानी यूज करने का जो है अधिकार दिया गया प्लस इसको जो है 83 क्रोड रूपी भी दिये गये थे नहरे इत्यादी यानि अपने वाटर मैनेजमेंट को करने के लिए उस समय इतना पैसा भी इनको उपलब्ध कराया गया था तो यह हुआ था समझहोता अब एक्चुल में इस समझहोते में भी कुछ डीप चीजे हैं सिर् नदियां हैं आप देख रहे हैं मैप में छे नदियां हैं इन छे नदियों को दो वर्गों में भाजित कर दिया गया एक को कहा गया पश्चमी नदियां एक जो है तीन नदियों को पश्चमी नदियां माना गया जो उपर से आप तीन देख रहे हैं सिंधु जेलम और चिन इन तीन नदियों को यह पश्चिम की तरफ मान लिया गया इसमें कौन कौन सी तीन नदिया है सिंधु नदी और जेलम नदी और चेनाब नदी इसको समझना जरूरी है नदियों के हिसाब से डिवाइडेशन यदि आप सिर्फ इतना मान के चलेंगे कि सिंधु नदी का 20% पा नदिया मानी गई जिसमें तीन रिवर्स थी इनमें कहा गया कि इसके पूरे पानी पर पाकिस्तान का हक होगा तभी उसका 80% वाटर बना जा करके तो यहां पर यह यह यहां पर पाकिस्तान को जो है दिया गया यह पाकिस्तान को इस पर अधिकार दिया गया लेकिन इसमें एक बात कहीगी कि इसमें रण आफ दा रिवर प्रजेक्ट बना करके इंडिया जो है इसको यूज कर सकता है यानि कुछ इसमें अपवाद रहेंगे वह क्या रहेंगे कि भारत जो है कौन सा प्रजेक्ट चला सकता है रन आफ द रिवर प्रजेक्ट बना सकता है प्रजेक्ट बना सकता है और बाकी जो घरेलूप योग है पीने का पानी है बाड से समंदित मेनेजमेंट है ये सब कर सकते हैं बस उसमें सर्थ ये हैं कि रन आफ द रिवर ये टर्म आप पढ़ें रन आफ द रिवर टाइप का प्रजेक्ट होना चीए इसका मतलब ये होता है कि नदी रन करती रहे बैहती रहे यानि कि आप ऐसा कोई बहुत बड़ा डैम बना करके इसके पानी को डाइवर्ट नहीं कर सकते हैं कल को ऐसा नहीं कर सकते हैं कि आपने जो है चेनाब को बंद कर दिया या जहलम को बंद कर दिया या सिंध नदी को बंद कर दिया और फिर आपने इसमें से नहरे निकाल ली या बड़ा डैवर्जन कर दिया और पानी इंडिया की तरफ मोड लिया पाकिस्तान में पानी नहीं जाने दे रहे हैं तो इन तीन नदियों पर ये प्रतिबंद है कि यहां पर रन आफ दर रिवर लागू रहेगा यानि नदियों का पानी पाकिस्तान में जाएगा ही जाएगा उसका पूरा हक दिया गया इसमें भारत ऐसे प्रोजेक्ट बना सकता है बिजली बनाने के लिए यान किसी सब्चावित न हो और आप उपयोग भी कर लें और पानी जाता रहे तो इसमें छोटे- casual दयां जा सकते हैं चोटी-छोटी परियोजनाय लगाए जा तते हैं लेकिन पानी या इकांटिनू पाकिस्तान जाता रहे तो यहां पर आप देखोगे जो शुरू नदिपे जहलम या चिनाब पे जो डैम बनाए गए हैं वो आकार में छोटे हैं और वो इसमें कमी ये रहती है कि जो रन अब दा रिवर प्रजेक्ट होते हैं चुकि नदी का पानी आप इकठा नहीं कर सकते हैं इसलिए लगातार पूरे वर्स काम करेंगे कि नहीं करेंगे इसमें क्यांटी नहीं रहती है फिर भी आप इतना कर सकते हैं तो यह जो तीन नदिया ये प्रमुख तीन नदिया हैं और टर लगभग काफी ज्याद अब काफी ज्यादा है इसलिए पाकिस्तान के हिस्से में ज्यादा पाणीज जाता है दूसरे को कहा गया पूर्वी हिस्सा जो और सतलज तो इस पे पूरा हक पूरा अधिकार भारत का रहेगा आप इसके पानी को कैसे भी यूज कर सकते हैं आप इस पे बड़े डैम बनाएए, नहरे बनाएए, डाइवर्जन करिए, कुछ भी करिए ये पानी जो है आप जितना यूज करना चाहें आप कर सकते हैं 100%, तो इस तरह से ये बटवारा किया गया है, तो ये है सिंधु जल समझोता, अब इसको ले करके समय समय पर, चूँकि पाकिस्तान के साथ में हमारे सम्मंध अक्सर मधूर नहीं रहते हैं, तो ऐसे में भारत से भी बहुत सी मांगे उठती हैं, कि क्यों ना सि आतंकवाद को हमारे एरिया में प्रायोजित करता है, आप देखते हैं 2001 में संसद पे हमला हो गया, 2008 में मुंबाई में हमला हो गया, 2016 में उरी में कांड हुआ, और उसके बाद 2019 में आप देखते हैं पुलवामा में अटैक हो गया, और ये तो सिर्फ चंद हैं, बहुत से घ पालो ना करें और हम इन नदियों के पानी को अपने हितों में ज्यादा योज करके पाकिस्तान पर एक प्रेसर बना सकते हैं ताकि वो हमारी बात को माने, क्योंकि पाकिस्तान का जबाब भगोले का ध्यन करेंगे, तो अगर हम सिंधु नदी तंत्र को पूरी तरीके से रो जो है पाकिस्तान में इसमें कुछ रिवर्स जो है वो अफगानिस्तान की तरफ से भी आकर के मिलती हैं और यही इसका सबसे उपजाओ जो है सिंधु का जो मैदान है और यह जो पंजाब का मैदान है इसमें काफी एगरिकल्चर होती है तो उसके उपर प्रेसर बनाया जा सक पर वाटर मैनेजमेंट जिस तरीके से हम सोच रहें उस तरीके से करना उतना आसान भी नहीं है और दूसरी चीज यह एग्रिमेंट में जो मीडियेटर है आप देखते हैं जो मीडियेटर है विसुबैंक इसकी वजह से यदि हम इस समझोते का उलंगन करेंगे तो पाकिस्ता करनी की जरूरत भी नहीं है किऊकि हम इन तीन नदियों को भी आगर हम कंट्रोल करते हैं तो काफि हम अपना हित निकाल सकते है तो यह अब हम बात करते हैं कि क्व्ण कव्ण सी परियोजना इन नदियों पर बनाई गई हैं तो चले Passagna करदेंगों सबसे पहले नहीं देखेंगे कि अपने इंडिया की जो तीन रिवर्स है, जो जिनका पानी हम ज्यादा अच्छे से यूज कर सकते हैं, तो इनी नदियों पर हमारी बड़ी प्रयोजनाय हैं, सबसे पहले हम उन्हें देख लेते हैं, जो फेमस सबसे ज्यादा प्रयोजनाय है, जिनका हमें बहुत ज्यादा फाइदा मिलता है वो परियोजना है हमारी सतलज नदी ब्यास नदी और रावी नदी पर ही इस्थित हैं इसके बाद जेलम चनाब पर जो इस्थित हैं उसमें हम छोटी-छोटे प्रोजेक्ट बनाए हुए हैं सिंधु नदी पर इस्पेसली उनकोंसे प्रोजेक्ट हैं उनको आप देखते जाएं बहुत ज्यादा इसमें आपको कुछ याद करने के जुरोत नहीं पड़ेगी कहां से निकलती है कहां से प्रवेश करती है किन प्रदेशों में बहती हैं सब कुछ आपको हम पढ़ा चुके हैं चाइना से आती इंडि ब्यास रावी चिनाब और जेलम इन पांच नदियों से पंजाब का मैदान बनता है क्योंकि पांच आब हैं ये पांच और ये पंजाब का मैदान पाकिस्तान में भी है इंडिया में भी है और काफी उपजाओ छेत्र है एगरिकल्चर के देश्टिकोंड से 17 नदी जब सत्लफ रिवेर पर एक सबसे पहले डेम पड़ेगा हिमांचल पर्देश में यह है नाथफा ज्हाकरी परियोजना यह बांध है नाथपा ज्हाकरी और यह है हिमांचल पर्देश में इतना ही आपसे पूछा जा सकता है कि नात्पा ज्हाकरी परियोजना किस प्रदेश में है और किस नदी पर है तो ये सतलज पर है और ये हिमांचल प्रदेश की परियोजना है इसके बाद में दो बहुत महत्पूर डैम है जिनको मिला के एक भारत की ये सबसे बड़ी परियोजना है और काफी फेमस परियोजना है हिमांचल प्रदेश में एक डैम है भाखरा नाम के स्थान पे जिसको भाखरा डैम कहा जाता है यहाँ पर आप देखोगे तो हिमांचल प्रदेश में एक डैम बनाया गया है भाखरा भाकरा बांध भाकरा बांध जो है हिमांचल प्रदेश में है और भाकरा बांध के थोड़ा ओर नीचे बढ़ेंगे तो 12-13 किलो मीटर दूरी पर पंजाब सुरू हो जाता है और पंजाब में एक और बांध बनाया गया है जिसको कहते हैं नांगल बांध नांगल बांध और ये है पंजाब में ये परियोजना भाकरा और नांगल की जो मिली दोनों बांधों को मिला के एक परियोजना है इसको हम भाकरा नांगल परियोजना कहते हैं भाकरा नागल परियोजना भाकरा नागल परियोजना जो है काफी फेमस है बहुत बड़ी परियोजना है भारत की ये जो परियोजना है भाकरा नागल परियोजना इसके विशे में कुछ चीज़ें आपको जरूर जाननी चाहिए यहां से कुश्चन बनते हैं बाकी बहुत हर परियोजना के विशे में आपको बहुत चीजे नहीं जाननी है लेकिन कुछ एक दो परियोजना है जैसे ब्यास परियोजना है भाकरा नंगर परियोजना और कुछ हैं जो चर्चित हैं उनके विशे में कुछ चीजें आपको जाननी है तो भाख्रा नगर परियोजना जो है एक चीज तो आपको यह जाननी है कि यह देश की सबसे बड़ी परियोजना है प्रोजेक्ट यह सबसे बड़ा है एक चीज आपको यह जानना है 1963 में यह परियोजना बनी थी और इसमें जो भाख्रा बाथ जो है वो सबसे उच्चा गुरुति बाथ है यह जो भाख्रा बाथ की बात हम कर रहे हैं भाख्रा बाथ यह बिसुका सबसे उचा है भारत का ही नहीं बिसुका सबसे उचा सबसे उचा गुरुत्वी बांध देखो गुरुत्वी बांध की बात की जा रही है ऐसे तो एसिया में यह सेकंड है उचाई में इससे उचे पर टेहरी बांध है जो आप अभी जब गंगा प्रजेक्ट पढ़ाएंगे गंगा रिवर पर तो भागी रथी और भिलंगना नदी पर जो बनाया गया है टेहरी बांध तो वो प्रजेक्ट इससे उचा है लेकिन यह था में है तो पहले है की ऑप जयारी है और सीकर्ड पे जो है मूझाई की बात की जा रही है सेकर्ड में यह आपका भाकरा है अब जैसे आपने देखा कि यह हिमांचल प्रदेश और पंजाब दोनों में आता है प्लस इसमें राजस्थान भी है हिमांचल प्रदेश पंजाब राजस्थान की सहिक्त प्रयोजना है इससे कौन-कौन से प्रदेश लाभनवित होते हैं तो वो आपको याद रखना है कि प चाई और जल विद्दुत दोनों से रिलेटेड है और इस परियोजना का लाब हिमांचल परदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली कौन कौन से हमने बताए हिमांचल परदेश, पंजाब, हरियाणा और दिल्ली ये सभी परदेशों को जो है और प्लस राजस इन सब प्रदेशों को इसका फाइदा मिलता है तो भाकरा नागल परियोजना कहा है बेसिकली इसको पंजाब में माना जाता है हिमांचल प्रदेश और पंजाब हिमांचल प्रदेश में भाकरा बांध है और पंजाब में नागल बांध है यह जो भाकरा बांध है जब ही कभ बांध भाकरा बांध के पीछे जो जलासे बन जाता है पानी रोकेंगे तो जहील बनेगी उसको कहते हैं गोविंद सागर हिमांचल प्रदेश में है गुर गोविंद सिंग थे उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है गोविंद सागर यहांपे पढ़ेगा अपका हिमां यहां पर है गोबिंस्दैकर तो यह नाथफा झाकरी और भाकरा नांगल नेपर हैं किस दीपर है सतलोज नदी पर हैं अब यह ब्यास जो रिए वर हैं अग्यास पर ब्यास पर युज़ना बनाई गिए इसमें हमें मुखरूप से जो है दो तीन बांधों के नाम आपको जानने हैं कहां पर इस्थित हैं किस से रिलेटन हैं वो आप देखें यहां पर आपका एक डैम है जो भ्यास और सतलज के संगम पर बनाया गया है यहां पर यह है हर के बैराज यहां पर संगम पर जहां पर सतलज और ब्यास आकर के मिलती हैं वहां पर बनाया गया है पंजाब में और यहां से सिचाई के लिए सिचाई से रिलेटन यह बैराज है यहां से सिचाई के लिए नहरे निकाली गई है और सबसे प्रमुख जो नहर आप जानते हैं वो है यहां से निकाली गई इंदरा नहर हर के बैराज से इंद्रा नहर निकाली गई कौन सी इंद्रा गांधी नहर इंद्रा गांधी नहर यहां से निकाली गई है जो राजस्थान जाती है राजस्थान तक जाती है विश्व की सबसे लंबी नहर है ढकी भी नहर है और काफी राजस्थान के काफी एरिया को यह पानी उपलब्ध कराती है तो हरके बैराज से कुश्चन आ सकता है कि इंद्रा नहर कहां से निकाली गई है किस नदी से किस बांध से किस स्टेट से काफी कुश्चन बन सकते हैं और किस स्टेट को सिचाई प्रवाइड कराती है तो राजस्थान तक जाती है ये राजस्थान में भी ये सिचाई प्रवाइड कराती है ये सतलज नदी और ब्यास नदी के संकम पे जो बैराज बनाया गया हरिके बैराज पंजाब में पड़ेगा वहां से ये कैनाल नहर जो है वो निकाली गई है तो ये है हरिके बैराज ब पॉंग बांध पॉंग बांध जो है हिमांचल प्रदेश में है और इसके और जब आगे बढ़ेंगे उपर तो एक और आपको डैम मिलेगा वो भी हिमांचल प्रदेश में पढ़ेगा और उसका नाम है पंडोह बांध पंडोह या देहर बांध यह ब्यास नदी पर है दो यह ब्यास परियोजना जो है यह ब्यास परियोजना कही जाती है ब्यास परियोजना बिद्दुत के लिए परियोजना है और इसमें जो है हिमांचल प्रदेश में यह बनी हुई है हिमांचल प्रदेश और इसमें राजस्थान को बिजली सेयर मिलता है हरियाणा है यहां भी हरियाणा आपको हमने बताया था तो यह दो बांध आपको याद रखने हैं जो ब्यास परियोजना के इंतरगत आते हैं कौन सा पडो या देहर पडो या देहर बांध और पॉंग बांध यह दोनों किस नदी पर हैं यह हैं ब्यास नदी प भी हिस्सेदार है ब्यास परियोजिना में ब्यास रिवर में तो यह जो पॉंग बांध है इसके पीछे एक जलासे है जिसको रामसर साइट का भी दर्जा दिया गया है तो वो भी आपको याद रखना है पॉंग बांध के पीछे जो जलासे है वो आर्द्र भूमी के तह़त आता है वेट लेंड के तहर्ट आता है और उसे रामसर साइट का दर्जा दिया गया है इसको आप नोड़ून भी कर लीजेगा यहां पॉंग के पास में जो जलासे बनेगा यह यह बनेगा पॉंग जलासे पॉंग जलासे और यह रामसर साइट है रामसर साइट आपको पता ही होगा रामसर आद्र भूमियों के लिए जो है साइट होती है तो पॉंग जलासे पॉंग बांध के पीछे हैं तो हमने यहां पर सतलज और ब्यास पर जो परियोजना है देखी वो दो बड़ी परियोजना है भाकरा नागल परियोजना है और ब्यास परियोजना ब्यास रिवर पर जो परियोजना है उसमें पडोह बांध और पोंग बांध महत्यपूर्ण है और इसमें ध्यान रखेगा इसमें राजस्थान के अभी हिस्सा है, पोंग बांध के साथ में आपको पोंग जलासे के बिसे में भी जानना है, क्योंकि ये आर्द वेटलैंड है, आर्द भूमी है, और इसको रामसर साइट घोसित किया गया है, हरिके बैराज जो है, वो ब्यास और सतलुज के बौडर मत संगम पे हैं, और यहां से सिचाई के लिए नहरे निकाली गई है, और इसमें इंद्रा गांधी नहर जो है लेखनी है, जो राजस्थान के लिए सिचाई उपलब्ध कराती है, विकानेर और और काफी जगे तक यह पहुंचती है नहर, तो सतलज पे भाकरा नांगल और ना प्रयोजनाएं जाननी है, डो डैम है, एक तो आपको पहले यहीं पर आपको चमेरी और दूसरी जो है थीन, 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 रावी नदी पर दो परियोजना आपको याद रखनी है चमेरी परियोजना आपकी जो है वो पड़ेगी हिमांचल परदेश में और थीन जो है वो पंजाब में है चमेरी परियोजना किस नदी पर है किस स्टेट में है चमेरी परियोजना रावी नदी पर है हिमांचल परदेश में और थीन परियोजना जो है वो पंजाब में है और ये भी रावी नदी पर है तो दो परियोजना आपको याद रखनी है रावी से रेलेटेड रावी कौन कौन सी दो एक चमेरी हिमांचल परदेश में और थीन प रणजीत बांध भी कहा जाता है थीन बांध को इसको जो है रणजीत बांध भी कहा जाता है थीन बांध को तो ये भी प्रसनाप से पूछा जा सकता है कि रणजीत बांध या थीन बांध जो है किस इस्टेट में है किस नदी पर है तो आपका उत्तर होगा रावी नदी पर परदेस बने और यह जह बड़ि वांधु ऑर इसमें इंडिया का पूरा अधिकार पर इसले है बड़ी परयोजनाइन के नहीं अब जो यह तीन नदियं चेनाव जहलम और झिंद नदी तो हमने आपको पहले ही बताया कि सिंधु नदी पर कोई भी डारेक्ट कोई परियोजना इंडिया ने नहीं बनाई है अभी तक हाँ एक अभी हम देखेंगे दो परियोजनाएं जो सिंधु की साहय के एक नदी है छोटी सी लद्दाक में सुरू नदी उस पर देखेंगे चेनाब और जहलम और सुरू पर जब भी परियोजनाएं बनती हैं यहाँ किसंगंगा भी देखेंगे रिवर तो इस पर पाकिस्तान को हमेशा आपत्ती रहती है सुरुवात में एक दो परियोजनाव पर नहीं रहा लेकिन जैसे जैसे बहरत ने ज्यादा संख्या में परियोजनाएं बनना शुरू किया तो हर बार पाकिस्तान को ये आपत्ती होती है कि ये सिंधु जल समझोता जो हुआ था उसका उलंगन है क्योंकि भारत हमारा पानी जो है वो रोकने की कोशिस कर रहा है हलाकि भारत छोटी परियोजना ही बनाता है भारत इस तरीके से हरकते नहीं करता है के हिसाब से जायज भी है क्योंकि अगर ये पानी चनाब जहलम और सिंधु का पानी भारत अगर रोक लेता है किसी वज़े से तो इसके लिए खत्रे की घंटी होगी और काफी जो है वाटर इसके इसके यहां देखने को मिलेगी तो चिंता जायज भी है उनकी और देखते ह ने इस मुद्य को उठाया भी है और इसमें समझोते हुए है लेकिन अभी तक कहीं पर भी ऐसा नहीं देखा गया है कि संधिका उलंगन हुआ हो और मैं मानता हूं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो है काफी समय तक यह संधी बरकरार है बाकी तो हर एक संधियों का उ 1960 से लगभग जो है 60-70 वर्स 60-62 वर्स जो है हो रहे हैं और अभी यह संधी चल रही है तो यह काफी अच्छी बात है देखिए चनाब पर हम देखेंगे तो चनाब नदी पर आप देखोगे तीन परियोजनाएं हैं भारत की तीनों ही जम्मू कस्मीर में हैं इस तरह से ती तीन परियोजनाएं है चनाब नदी को यहां पे मैं बना लेता हूं वहां आपको यह है चनाब चनाब नदी पर हमने आपको तीन परियोजनाएं बताई है पहले जो पड़ेगी एक पड़ेगी बगलहार इस पे भी विवाद है पाकिस्तान की तरफ से सलाल सलाल पे ज़्यदा विवाद नहीं है और एक है दुलहस्ती दुल हस्ती दुल नामकस्थान पे बात बना हुआ है हस्ती नामकस्थान पे जो है बिद्धुत केंदर बना हुआ है तो सलाल परियोजना, बगल हार परियोजना, सलाल परियोजना और दुलहस्ती परियोजना ये तीन जो है आपकी चनाब रिवर पर है आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये जम्मू और कस्मीर एरिया है यह आपका हो गया बगल हार अगर यहीं पे हम लिखें तो बगल हार क्रम भी आप देखें बगल हार फिर जो है सलाल है और इसके बाद में यह परियोजना दुलहस्ती परियोजना है ये तीनों ही परियोजनाय कहा है तो ये तीनों ही परियोजनाय जम्मू एंड कस्मीर में है ये छोटी परियोजनाय है विजली से रिलेटेड है ये नहरे इत्यार निकालने के लिए या पानी को रोक के रखने के लिए परियोजनाय नहीं है ये तीनों ही परियोजनाय कि इनको बनाया गया है कि ये किसी दी प्रकार से पानी को अपति नहीं Dec रहत 찾 chi पार नहीं得 नहीं रहते हैं यानि कि पाकिसटान और भारत पानी से यहां पे रोगतार जो है चो सबस्ते पर नाधनИक नहीं प्रवाहित होता रहता प्रशन तो कभी भी अंतरराष्टी मंच पे जाते हैं तो ऐसा कुछ साबित नहीं कर पाते हैं क्योंकि भारत को हमने अभी सिंद नदी समझाओते में बताया था कि भारत को इन तीन नदियों पर जो है अपनी इलेक्टिस हाइड्र इलेक्टिसिटी प्रजेक्ट लगाने की अन्मति है यानि कि नदी का पानी नहीं रुकेगा और हम प्रजेक्ट लगा सकते हैं तो बगलिहार सलाल और दुलहस्ती तीनों परियोजनाएं किस नदी पर हैं चनाब नदी पर हैं किस स्टेट में पढ़ेंगी तो यह जम्मौ एं देखने को मिलेंगे जेलम पर और एक जेलम की सहायक नदी पर भी आपको मिलेगा तो जेलम पर जो हैं वो एक प्रजेक्ट है उरी उरी प्रजेक्ट जेलम नदी पर है काफी पुरना प्रजेक्ट है पाकिस्तान को इस पर कोई आपत्ती नहीं थी पहले लेकिन एक और प्र तुल्बुल जेलम नदी पे और एक प्रोजेक्ट और है जो काफी बिवादित रहा जेलम की एक और सहायक ब्रांच रिवर है किसन गंगा नदी है किसन गंगा छोटी नदी है किसन गंगा और इसी पे एक प्रोजेक्ट बनाया गया किसन गंगा प्रोजेक्ट का भी नाम है किसन गंगा कि इसमें जो है वाटर को डाइवर्ट किया है इंडिया ने वह भी डाइवर्ट इसलिए नहीं किया है कि उसको हम कहीं और ले जा रहे हैं सिर्फ एक ब्रांच का पानी डाइवर्ट करके दूसरी ब्रांच में लाया गया है और वह इसी में बह रहा है तो सिर्फ इतना ही तुलबुल परियोजना जो है वो जहेलम पर डारेक्ट बनी हुई है ये भी सभी प्रजेक्ट जो है रन अब दरिवर सिस्टम पर बेस्द है तो अगर हम जहेलम को देखें तो जहेलम में एक तो आपकी किसंगंगा हो गई किसन गंगा जो किसन गंगा रिवर पर है और एक हो गई उरी और एक हो गई तुलबुल किसन गंगा और तुलबुल परियोजना पर जो है पाकिस्तान को काफी आपत्ती जो है वो रहती है तो ये जहेलम से related तीन प्रजेक्ट आपको याद रखने है उरी प्रजेक्ट किसन गंगा प्रजेक्ट और तुलबुल प्रजेक्ट तो ये जहेलम पे हो गए चिना पे हो गए ये जो किसन गंगा प्रजेक्ट है वो लद्दाक छेतर में पढ़ता है और काफी प्रजेक्ट बिवादित है हैं अब हम सिंधू ृवर्पर डालेक्ट कोई प्रद्र तो नहीं है लेकिन सिंधू रिवर की एक सहायक नदी हैं सुरू क्यों जुरू नदी है का सुरू नदी इस र inhabit प्रजेक्ट थे उन दोनों को आप जाने क्युक्ति वह काफी चर्चित हैं और उसको लेकर के भी आपत्तियां पाकिस्तान को रहती हैं सुरू नदी पर दो परियोजनाएं हैं एक है चुटक परियोजना और एक है निम्मो बाजगू काफी फेमस है इसका काफी नाम आप सुने होंगे निम्मो बाजगू ये दोनों ही लद्दाख में पड़ेंगी लद्दाख में किसंगंगा भी लद्दाख में है बाकी उरी जो है और तुलबुल जमू कस्मीर में है तो सुरू नदी सूरू नदी काफी फेमस रही है, चर्चा में रहती है क्योंकि इस पे हमारी ये जो दो परियोजना है चुटक और निमो बाजगो इसको ले करके भी पाकिस्तान आपत्ती करता है कि सिंधु नदी का पानी जो है रोकने की कोशी साफ कर रहे हैं बलकि ये छोटे परजग्ठ है और सिंधु पर हैं भी नहीं, छोटी नदी पर है शुरू नदी पर चुटक और निमो बाजगो परियोजना ये लद्दाख में पढ़ते हैं तो टोटल आपने देखा कि सिंधु नदी तंत्र पर इतनी परियोजनाएं हैं जो भारत बनाए हुआ है इसमें टोटल 6 नदियां है जो पूरब की तरफ से आप देखोगे इधर से यह आप कह सकते हो नीचे की तरफ से तीन नदियां सतलज नदी, ब्यास नदी और रावी नदी इसके पूरे पानी पर भारत का अधिकार है नदियां ये जो है नहर बना के इसका वाटर डैवर्ड भी कर सकता है बिजली के प्लांट लगा सकता है और हर प्रकार से बहुत देसी प्रियोजनाय बना सकता है तो बैराज पंजाब में जहां से इंद्रा गांधी नहर निकाली गई प्यास परियोजना के इंतरवित पड़ोह और पोंग बांध आपने देखे जो दोनों ही हिमांचल प्रदेश में और नहर तो यहां से निकली ही है तो इन सभी परियोजनाओं से राजस्थान भी लाभनवि ही है तो यह तो इसमें कोई बिवाद नहीं है बिलकुल इंडिया के अधिकार चेत्र में है इनमें बिवाद है तो चनाब पे तीन है बगलिहार, सलाल और दुलहस्ती जहेलम पे भी तीन है उरी, तुलबुल और किसन गंगा, किसन गंगा जहेलम की एक छोटी ब्रांच है, सहायक नदी किसन गंगा पर है तो इसको लेकर की भी बिवाद है सिंधु पे हमारा डालेक्ट कोई भी डैम कोई भी परियुजना नहीं है सिंधु की एक छोटी सहायक नदी और है सुरू नदी और उस पे चुटक और निम्मो बाजगो नाम से दो परियोजनाएं हैं बिजली की परियोजनाएं तो इस तरह से इतनी टोटल परियोजनाएं जो आपने देखी जो हिमांचल परदेश, पंजाब, जमू कस्मीर और लद्दाख के छेतर में बनी हुई हैं तो इनसे रिलेटर्ड यही सारे कुश्च आपसे पूछे जा सकते हैं तो आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास जो हम इंडियन जोग्राफी पर करेंगे तो उसमें हम जो अगला रिवर सिस्टम उठाएंगे वो गंगा और उसकी सायक नदियों पर कितने प्रजेक्ट हैं उन पर बात करेंगे और उसके बाद हम फिर दच्छिल भारत की तरफ देखेंगे कौन कौन से प्रजेक्ट हैं तो मिलते हैं एक और बहतर क्लास के साथ में तब तक की लिए धन्यवाद